aanwala Ekadashi के व्रत, जो आप सभी को Ekadashi की हार्दिक शुभकामनाएँ। वैसे तो हर Ekadashi का अलग अलग नाम है और अलग अलग नामों से ही ये व्रत किया जाता है। साल में पूरे चौबीस पड़ने वाली Ekadashi है और बाकी अमावस्या में भी चौबीस ही पड़ते हैं। पड़ने वाली Ekadashi व्रत दोनों मिला के चौबीस व्रत हो जाते हैं। तो आज है Ekadashi का व्रत और आज मैं बना रही हूँ व्रत वाली सब्जी। और बच्चे बड़े हो रहे हैं तो बच्चे कुछ ना कुछ शैतानियाँ करते ही रहते हैं। और ये अब साइकिल से स्कूटी चलाना सीख गए हैं। जो घर में अगर किसी की भी गाड़ी आ जाए तो बच्चे तुरंत ही चालू हो जाते हैं। तो ऐसे ही करके ये मेरा बच्चा <laughs> और खुद बोला है कि मेरा वीडियो शूट करिए और उसके बाद कह रहा है बनाइए। तो मैं इसका ये मोमेंट खींच रही हूँ। और अचानक से आज मौसम थोड़ा ख़राब हो गया है। सुबह के टाइम में बहुत अच्छी धूप निकला हुआ था और देखते ही देखते दो तीन घंटे में मौसम कुछ इस तरह से हो गए हैं। और सुबह के बज रहे हैं दस बज के सत्रह मिनट। जो अभी का आपको व्यू मैं दिखा रही हूँ सुबह सुबह के टाइम में। और खूब ज़्यादा जैसे लग रहा है ठंडी जा नहीं रही है, फिर से ठंडी आ गई आ रही है। तो और मैं आप सबको अपने घर का प्लांट, पौधे कौन कौन से प्लांट है हमारे घर में और कौन कौन से पौधे हैं, और मही इस महीने में तो हर एक फल फ्रूट के फूल निकल रहे हैं, क्योंकि एक दो महीने में तो खाने लायक सारे हो जाएँगे और बहुत ही अच्छे हरे भरे लग रहे हैं। तो आज का नज़ारा और आज का व्यू आप देखिए कितना सुंदर है और मौसम भी काफ़ी चेंज हो गया है। फूल पत्तियाँ बहुत खिले खिले लग रहे हैं और साथ ही साथ इंसान भी ठंडी की वजह से एकदम सिमट से गया था। और अभी तो क्या है, सारे लोग बच्चे बूढ़े सब पूरा खिलखिला के अच्छे से सुबह सुबह उठ के ही टहलना चालू हो जाता है। और जो जिसको करना रहता है वो सुबह में ही उठ जाते हैं, क्योंकि ठंडे के मौसम में ये सारी चीज़ें होता था कि हाँ अभी तो ठंड है, अभी उठ जाएँगे, चाहे सुबह के सात बज जाए या आठ बजे। अब क्या है, रूटीन अब चेंज हो रही है। सुबह के चार बजे से लेके पाँच बजे तक सारे लोग अब उठ जाते हैं। और देखिए कितना सुंदर सुंदर गेंदे का फूल हमारे घर पे खिला हुआ है। और ये सारे फूल पौधे ख़रीदा हुआ नहीं है, क्योंकि फूल जो हम पूजा करते हैं चढ़ाते हैं उसी फूल का निकला हुआ बीज और सारे गमले में लगा दिए गए हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से। और ये नहीं है कि बड़े बड़े हो जाते हैं, जी नहीं, देखिए इतने छोटे छोटे से हैं, इसी में खिले रहते हैं। और हमेशा प्लांट चेंज करना भी नहीं होता है, क्योंकि अगर आपके पास कुछ चीज़ें पड़ी हुई हैं तो आप उसको ही पहले देखते हो, उसी को पहले संभालना शुरू करते हो, क्योंकि अब ये वाले प्लांट तो हमारे घर पे है तो इसी के लिए हमने अलग से प्लांट नहीं लगाए। और ये वाले प्लांट सौ पीस है तो ये हम हमेशा ही हमारे घर पे पड़े रहते हैं और निकलते रहते हैं। अगर इसमें से आप चेंज करके अगले ही गल, दूसरे गमले में लगाते हो तो भी हो जाता है। और ये है मनी प्लांट का पौधा, ये भी काफ़ी लंबा हो गया है। और देखिए सारे गेंदे फूले हुए हैं, बहुत अच्छे से फूल निकल गए हैं और इसमें से भी बहुत अच्छे से फूल निकलती है। अभी एक दो महीने के बाद इसमें से निकलेंगे। और ऐसे करके हमारे यहाँ हर एक प्लांट अलग अलग तरह, और ये वाले प्लांट तो बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, जैसे होते हैं प्लांट बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। आप इसको चाहे छुओ, चाहे इस पर अगर एक भी पत्ता टूट गया कहीं आपके हाथ में आया या कहीं भी लग जा रहा है तो बहुत ही अच्छा लगता है। क्योंकि जैसे होता है कि चाइनीज़ घास और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है तो वैसे ही करके है। और ये है धूपिया पौधा, किसी के यहाँ तो इसको मोरपंख बोला जाता है, हमारे यहाँ इसको धूपिया फूल का पौधा बोला जाता है, जो बहुत ही अच्छा लगता है। और ये ऐसे ही करके रहता है। सोप प्लांट ये भी है, बहुत अच्छे तरीके से दिखने में भी अच्छा लगता है। और ज़्यादातर इसको सो पीस के तरह दरवाजे पर रखा जाता है। और ये है गुड़हल, पिंक कलर का है, बहुत ही खूबसूरत है। अभी तो ये छोटा सा है तो मैंने अपने इस कैमरे में कैप्चर कर लिया कि बहुत ही अच्छा है। और इसका भी प्लांट बहुत ही छोटा सा, इसी में ये निकला हुआ है। और देखिए छोटे-छोटे पौधे हैं सारे, जो हर एक पौधे में एक दो तीन चार और काफ़ी सारे इसमें से कोड़िया फूल की निकली हुई है। तो यहाँ तुलसी जी का भी पौधा है। और गेंदे का पौधा ऐसा फूल है कि आप अपने घर पे लगाते हो तो अगर आप ज़्यादा टाइम तक रखते हो तो पूरे साल के लिए भी हो जाते है, क्योंकि अभी आप इसमें से फूल निकला हुआ और तुरंत इसका पौधा लग जाता है। और इसके बाद फिर आप जून जुलाई से फिर इसको लगाना चालू करते हो, जो दशहरे और दिवाली तक बहुत ज़्यादा निकलते हैं। तो ये वाली तो पौधे हमेशा ही सबके घर में रहते हैं और पूरे एक साल तक फूल इसमें निकलते रहते हैं और जो काफ़ी टाइम तक ये चलता रहता है। और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये वाली। महीने में ज़्यादातर तो पेड़ पौधे ही लगाया जाता है और चेंज किया जाता है, जो ख़राब हो जाते हैं उसको हटा दिया जाता है, जो अच्छे हैं तो उसे लगाया जाता है। तो ऐसे ही करके हमारे यहाँ भी नए नए फूल नए नए पौधे और जो पुरानी चीज़ें वो भी आपको देखने को मिल रहा है। और ऐसे करके सारे प्लांट लग रहे हैं। और ये तो अभी जल्द ही लगा है जो, क्योंकि इसका निकल गया था कुछ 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 पौधे आप फूल निकलने के बाद ही लगाते हो तो और ये भी अच्छा लगता है। देखिए मोर पंख का नया प्लांट हमारे यहाँ लगा है और ये वाले तो गमले में ही लगे हैं क्योंकि ये गमले में लगाया गया है शो पीस के लिए थोड़ा अच्छा दिखता है अच्छा अच्छा लगता है। और ये तीन पत्तियाँ वाली है, हर एक कलर का इसमें होता है। और हमारे घर पे छोटे छोटे आम के पौधे हैं तो बहुत सारे सारे में फूल निकल गए हैं। लीची है, आम है, अमरूद है, अनार का है, सारे में अभी निकल चालू हो गया। और बहुत सारा बोली हूँ ना कि इस महीने में तो बहुत ही अच्छे लगते हैं सारे प्लांट पौधे। और इसमें से जब आम का सीज़न होगा तो मैं फिर आपको ये सारे भी, और ये हमारे घर पे आंवले का बहुत सब, बहुत बड़ा ही पेड़ है, उसमें भी आंवले हैं, क्योंकि अभी तो आंवले का सीज़न जा रहा है तो उसमें अभी बहुत कम हो गए हैं। तो ये देखिए छोटे छोटे आम का पेड़ है और आम के सारे पेड़ में देखिए एक जगह भी खाली नहीं है, सारे में ही निकले हुए हैं सारे छोटे बड़े हर साइज़ के पेड़ है। और कुछ कुछ पेड़ होते हैं ना कि बहुत छोटे से ही आम होना चालू हो जाता है तो हमारे घर पे उस उस टाइप का भी पौधा है। महीने में हरे भरे सारे रहते हैं, सब अच्छे लगते हैं। तो आप सबको आज का ये प्लांट वाला पौधा और पेड़ सारे का वीडियो आप सबको अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो पूरा वीडियो ज़रूर वॉच करिएगा। और वीडियो में कमेंट तो बिल्कुल भी मत उल्टा सीधा सोचिएगा, क्योंकि होता है कि हर कोई कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत वॉइस में कमी बेशी हो जाती तो उसमें हंसने और मज़ाक बिल्कुल भी मत बनाइए, क्योंकि आप मेरे सामने नहीं हँसते हो या नहीं बोलते हो तो अपने ही में ही बातें करते हो या कुछ भी करते हो तो ऊपर वाला देखता है। तो प्लीज़ मेरे इस वॉइस में अगर कहीं कमी बेशी हो जा रही हो तो प्लीज़ उसको इग्नोर मारिएगा। और ये है शिमला मिर्च का पौधा। अब ये भी इसमें भी अब फूल निकलने वाले हैं, क्योंकि मार्च के महीने से सारे ही पौधे पेड़ पर जितने होते हैं और टमाटर का भी है, अब देखिए निकल रहा है। तो धूप जब लगता है तो सारे पेड़ पौधे में अच्छे से स्टार्टिंग उसका ग्रोथ होना चालू हो जाता है।
तो जाते जाते Ekadashi व्रत की आपकी ढेर सारी हार्दिक शुभकामनाएँ और फिर मिलते हैं कोई अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।